मेरे Channel के एक और वीडियो में आप सबका फिर से स्वागत है। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि YouTube पे आप वीडियो जो अपलोड करते हैं उसमें टैग, डिस्क्रिप्शन ये सारा चीज़ें कैसे लगाते हैं, स्टेप बाय स्टेप हम लोग सीखेंगे पूरा वीडियो में। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन में और आपको बताते हैं कि कैसे आप इन चीज़ों को अपने मोबाइल से या डेस्कटॉप से कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं, अभी फिलहाल मोबाइल से हम लोग सीख रहे हैं तो मोबाइल स्क्रीन में चलते हैं और आपको बताते हैं।
चलिए तो फाइनली मोबाइल स्क्रीन में आ चुके हैं। अब हम लोग सीखेंगे कि यूट्यूब में हम लोग वीडियो अपलोड कैसे कर सकते हैं। तो चलिए इसमें दो तरीका होता है। पहला तो या तो आप डेस्कटॉप का क्रोम में इस्तेमाल करें, मतलब ब्राउज़र के थ्रू, या फिर एक इसका ऐप के थ्रू। तो दोनों में आपको फ़ायदा और नुकसान बता देते हैं। अगर आप ऐप में करते हैं तो क्या होता है कि आपको उसमें जो आप डिफ़ॉल्ट डिस्क्रिप्शन वगैरह लिखे हुए रहते हैं, जो भी अपना पहले से सेटिंग में जाकर इसका टाइटल वगैरह या फिर डिस्क्रिप्शन या फिर जो टैग लगाए होते हैं वो लगेगा नहीं, उसको आपको सारा फिर से लगाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप क्रोम ब्राउज़र से करते हैं तो आप जो भी अपलोड कीजिएगा तो जो भी टैग डिस्क्रिप्शन आप पहले से लिख के सेटिंग किए हुए रहते हैं वो ऑटोमेटिक लग जाता है। तो इस वीडियो में मैं आपको क्रोम से आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप अपलोड कर सकते हैं ताकि आपका जो टाइटल डिस्क्रिप्शन आप पहले से लिख रखे हैं वो डायरेक्ट लग जाए। तो सबसे पहले आपको अपना क्रोम खोल लेना है। क्रोम खोलने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली YT studio लिखना है। मैं हिंदी से इंग्लिश कर लेता हूँ। यहाँ से YT लिखना है। उसके बाद यहाँ नीचे में YT studio आ जाता है, या डायरेक्ट आप studio.youtube.com लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू करना है, नीचे में कंटिन्यू टू स्टूडियो। कंटिन्यू होने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे अपलोड वाला आइकॉन में दबाना है या क्रिएट वाला आइकॉन में भी दबा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट फाइल पे दबाना है। सेलेक्ट फाइल पे दबाने के बाद आपको यहाँ सिंपली फाइल में सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो आपका वीडियो रहेगा उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो चलिए मैं अपना वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ।
तो फाइनली मैंने अपना वीडियो <clears throat> select कर लिया और वो अपलोड होना शुरू हो गया। आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं अभी ये 2% अपलोड हुआ है। तो आपको सिंपली इसको अपलोड होने देना है। उसके बाद देख सकते हैं जो मेरा टाइटल और डिस्क्रिप्शन मैंने पहले से लगा कर रखा है वो ऑटोमेटिक लग गया है। लेकिन यही अगर मैं अपना उससे मतलब यूट्यूब के ऐप से करता तो ये चीज़ नहीं लगता। अब सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, पहले यहाँ पे अपलोड थंबनेल पे क्रिएट करना है। थोड़ा सा इसमें मोबाइल में नहीं खुलता है जल्दी, तो आपको थोड़ा जूम कर लेना है और एक दो बार प्रेस करना है, ये खुल जाएगा। कभी कभी टाइम लग जाता है, तो मैं देखिए बहुत बार दबा चुका हूँ लेकिन अभी तक नहीं खुला है, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, ये खुल जाता है। और ऐप में ऐसा नहीं होता। या सिंपली आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, बस इतना करने के बाद आपको यहाँ सिंपली नेक्स्ट करना है। और यहाँ पे अगर आप अपना स्क्रीन ऐड करना चाहते हैं, मतलब ऐड स्क्रीन, तो यहाँ पे सिंपली इंपोर्ट वीडियो जो आपने पहले किया उससे, या फिर आप बाद वाला से भी कर सकते हैं ऐड स्क्रीन। नहीं तो यहाँ पे सिंपली अभी इसको रहने दे प्रोसेस को पूरा। ये भी टाइम लग रहा है कुछ, नेट अभी अपलोड हो रहा है तो थोड़ा इधर मैं वाईफाई कनेक्ट कर लेता हूँ ताकि सारा चीज़ स्पीड में हो। तो अभी इसको रहने देते हैं क्योंकि अभी इसमें टाइम लगेगा। तो सिंपली अब यहाँ से हम लोग नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे कुछ नहीं करना आपको, सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट करना है। और अपना जो विजिबिलिटी है वीडियो को यहाँ पे आपको प्राइवेट में कर लेना है और यहाँ पे सेव कर देना है। अब ये वीडियो यहाँ पे अपलोड होता रहेगा। अब यहाँ पे आपको मिनिमाइज कर लेना है। और आपके पास अगर YT studio है तो आप YT studio से भी कर सकते हैं। और आपके पास अगर vidIQ है तो सबसे बढ़िया, क्योंकि टैग लगाने के लिए सबसे बढ़िया vidIQ लगता है मेरे को, तो आप जो आपके पास हो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए पहले मैं आपको YT studio में बता देता हूँ इसमें आपको कैसे करना है। तो उसके बाद vidIQ में जाकर आपको टेक्स्ट मतलब टैग लगाना है। उसके बाद यहाँ पे कंटेंट में जाना है। कंटेंट में जाने के बाद देख सकते हैं यही वीडियो जो अभी अपलोड हो रहा है। सिंपली आपको यहाँ 3 डॉट में क्लिक करके एडिट पे दबाना है। अब यहाँ पे पहले अपना टाइटल लिखना है, जो भी आपका टाइटल आपको लगे। तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम लोग how to. चलिए तो ये हम लोग सिंपली इसका टाइटल लिख दिए। अब इसी टाइटल को क्या करना है, आपको पूरा यहाँ पे कॉपी कर लेना है और सिंपली इसका डिस्क्रिप्शन में आना है। डिस्क्रिप्शन का जो फर्स्ट लाइन है आपको यही वाला रखना है और फिर यहाँ पे ये कर देना है एक बार और। तो इस तरह से आपका जो फर्स्ट होगा यही होगा। उसके बाद आप यहाँ पे जो भी आप अपना लिखना चाहते हैं पूरा चीज़ लिख ले। जैसे मैंने एक बार सजा के सेट कर रखा है तो ये मेरा ऑटोमेटिक ले लेता है। इसी तरह आपको करना है, थोड़ा सजा के रखना है ताकि कोई देखे डिस्क्रिप्शन को तो उसको सब चीज़ समझ में आना चाहिए। जैसे मेरा डिस्क्रिप्शन कोई खोलेगा तो हर चीज़ अलग अलग दिखता है, तो उससे पता चलता है हाँ सारा चीज़ अलग अलग है। तो यहाँ पे लिख लेना है। आप यहाँ पे आपको क्या करना है कि आपका चैनल का मतलब @ और हज में आपको डाल देना है। उसके बाद सिंपली आप इसमें टैग लगाना है। तो यहाँ पे आप बैक आ जाना है, डिस्क्रिप्शन का काम हो गया। अब टैग के लिए यहाँ पे मोर ऑप्शन में आना है। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा पहले का टैग लगा हुआ है। यहाँ पे सिंपली जाना है, यहाँ पे आपको जो टैग लगाना है यहाँ पे लिख के और ऐसी करना है। जैसे हम लिख देता है एगो, उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे दबा देना है। तो इस तरह से आपका टैग ऐड हो जाएगा। तो अभी यहाँ नहीं, हम लोग जाके करेंगे दूसरा ये vidIQ से, क्योंकि वहाँ पे टैग लगाना बहुत आसान होता है। और यहाँ पे आपको ये पेन वाला आइकॉन में दबाना है, उसके बाद कस्टम थंबनेल में जाना है और आपने जो थंबनेल बनाया है उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। और आप भी चाहते हैं ऐसा थंबनेल बनाना तो मेरा आई वाला वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने सिखाया कि कैसे आप थंबनेल क्रिएट कर सकते हैं अपने वीडियो के लिए। और ये थंबनेल मैंने वहीं पर क्रिएट किया है। तो यहाँ पर डन दबाना आपको सिंपली और यहाँ पर सेव दबाना है। और आपको विजिबिलिटी यहाँ भी अभी भी मतलब ये पेंडिंग ही रखना ताकि आपको अगर कुछ और एडिटिंग करना हो तो वो कर सकते हैं। चलिए इसी में आपको मैं बता देता हूँ कि अगर आप शेड्यूल करना चाहते हैं तो आप कैसे कैसे कर सकते हैं। सो तो यहाँ पे आपको विजिबिलिटी में जाना है, उसके बाद आप चाहते हैं कि इसको शेड्यूल करना है तो यहाँ पे आपको सिंपली आना है, यहाँ पे आपको शेड्यूल कर देना है जिस भी डेट को इसको आप मतलब अपलोड करना चाहते हैं। और आप कोशिश करें कि अपने सारे वीडियो को शेड्यूल करके ही अपलोड करें। मतलब मान के चलिए अगर वीडियो आपने 12 बजे दिन में बना लिया है तो उसको आप जिस टाइम पर अपलोड करते हैं उसी टाइम पर अपलोड करें। मतलब हर वीडियो को शेड्यूल कर दें उसके टाइम के अकॉर्डिंग, ताकि उसी दिन उसी टाइम मतलब एक टाइमली आपके मतलब अकाउंट में यूट्यूब में वीडियो अपलोड होता रहे। तो जो भी आपको टाइम पसंद लगे यहाँ से, जैसे मैं मान के चलिए 21 तारीख सेट कर देता हूँ और ओके। और यहाँ पे जो आपको टाइम, जैसे मैं 5 बजे हमेशा अपलोड करता हूँ तो यहाँ पे 5 बजे और यहाँ पे दबाकर उसके बाद यहाँ पे PM दबाकर ओके दबा देना। उसके बाद ये आता है set as a premiere. Set as a premiere में क्या होता है, अगर आप अभी सेव कर देते हैं तो आपका वीडियो सिर्फ शेड्यूल होगा और किसी को दिखेगा नहीं। मतलब जब ये डायरेक्ट लाइव होगा उसी टाइम मतलब उस टाइम से सबको दिखना लगेगा, लेकिन अभी प्राइवेट में रहेगा। लेकिन आपको अगर सेट एज अ प्रीमियर करते हैं तो ये क्या होगा कि एक पोस्ट क्रिएट हो जाएगा, मतलब हर यूजर इसको देख पाएगा कि आपके यूट्यूब में इतना बजे वीडियो आने वाला है और उस टाइम आप क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, लाइक कर सकता है, कोई वेट कर सकता है, ये चीज़ कर सकता है। तो सेट एज अ प्रीमियर भी आप सेट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं तो सेट एज अ प्रीमियर ना ही करें तो बेहतर है। क्योंकि क्या होता है, मान के चलिए आप सेट एज अ प्रीमियर कर दिए, कोई उस पोस्ट को देख लिया, अब उसको अगर कोई यूजर रहा उसको जानने की इच्छा हो गई नहीं ये चीज़ हमको जानना, वो क्या करेगा तुरंत यूट्यूब में सर्च करके दूसरा का वीडियो देख लेगा, फिर आपका वीडियो देखेगा ही नहीं। तो आपको सेट एज अ प्रीमियर नहीं सेट करना है जब आप नए यूट्यूबर है, आपके पास ऑडियंस कम है तब। लेकिन आपके पास ऑडियंस बहुत ज़्यादा है और आपके वीडियो को देखता है तब आप सेट एज अ प्रीमियर करें तो आपके लिए बेनिफिट साबित होगा। तो यहाँ पे आपको सेट एज अ प्रीमियर नहीं सेट करना है, सिंपली आपको पब्लिक पोस्ट और शेड्यूल कर देना है और यहाँ से अनटिक करके यहाँ बैक हो जाना है और यहाँ पे सेव कर लेना है। तो इस तरीके से मेरा वीडियो शेड्यूल हो गया। अब चलिए हम लोग टैग लगाएंगे इसमें vidIQ से। अगर आपके पास vidIQ नहीं है तो उसको कैसे डाउनलोड करना है, कैसे यूज़ करना है, मैंने सारा चीज़ बताया है वीडियो में। आई वाला लिंक में आपको मिल जाएगा या फिर वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन में भी ज़रा ये दोनों वीडियो का लिंक डाला हुआ है। तो चलिए हम लोग चलते हैं vidIQ में। अब यहाँ पे आपको vidIQ आ जाना है और अब मुझे नहीं लगता कि आपको इसका प्रीमियम सब्सक्रिप्शन खरीदना पड़ेगा, फ्री वाला से ही आप ये सब चीज़ यूज कर सकते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पे आना है, उसके बाद आपको वो वीडियो यहाँ पे ऊपर मिल जाएगा, इसको सेलेक्ट करना है।
सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे रिफ्रेश दबाइएगा, जैसे रिकमेंडेड कीवर्ड, तो देख सकते हैं अभी बस जो दिखा रहा है वही दिखा रहा है। तो सिंपली आप सर्च कीवर्ड जाना है और यहाँ पे आपको लिख लेना जो भी आपका वीडियो का टाइटल है या जो वीडियो आप बनाए हैं उस पर उसको यहाँ पे देखिए यहाँ पे आ गया रिकमेंडेड। अब इसमें से जो डिजिटल सिग्नेचर, तो जो ई साइन वाला मतलब जो ग्रीन कलर का रहता है वो लगाना है। और यहाँ देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ टैग है जो आपको यहाँ पे दिखाते रहता है। तो इस सब में आपको जो चीज़ मन लगे आपको यहाँ पे सेलेक्ट करते जाना है सिंपली, और यहाँ पे ऐड पे सेलेक्ट करना है। एक बार आप ऐड पे सेलेक्ट कर लिए उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे रिफ्रेश दबाना है और जितने भी टैग रहेंगे अपने देखिए यहाँ पे आने लगते हैं। उसके बाद आपको सिंपली रिफ्रेश करते जाना है, ऐड करते जाना है, रिफ्रेश, और जो भी आपको टैग पसंद आए उसको बस यहाँ पे सिंपली <coughs> ऐड करना जा रहा है। ये जो टैग आप ऐड कर रहे हैं इसी से वीडियो आपका सर्च में आएगा, क्योंकि आप टाइटल में 2 या 3 ही लाइन लिख सकते हो, उससे ज़्यादा तो नहीं लिख सकते। लेकिन ये जो टैग और डिस्क्रिप्शन में लगाते हैं इसी से वीडियो सर्च में आता है। तो यहाँ आप कोशिश करें कि अच्छा अच्छा टैग लगाएं, हिंदी इंग्लिश में जैसे भी आपको बढ़िया लगे। तो इस तरीके से आप जो भी आपको मतलब यहाँ पे साइन लगाना होगा या मतलब जो भी आपको लगाना है यहाँ से आप सर्च कर करके और लगा सकते हैं। और उसके बाद यहाँ सिंपली आपको रिफ्रेश करना है और आपको यहाँ पे आते जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप सिंपली आप अपने लगाते जाना है। उसके बाद जैसे आपका लग जाए उसके बाद यहाँ पे मोर में दबाना है। मोर में दबाने के बाद थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पे आपको लास्ट डिस्क्रिप्शन का जो लास्ट लाइन होगा वहाँ पे जाना है और एक बार ये वाला आपको दबाना है जो मैंने दबाया, और उसके बाद ऐड करना है, फिर आपको दबाना है, फिर ऐड करना है, फिर आपको दबाना है, फिर ऐड करना है, फिर आपको दबाना है, ऐसे ही ऐड करते जाना है ताकि जब कोई सर्च करे तो वो आपके डिस्क्रिप्शन से मैच करे और वो वीडियो आपको आपका जो वीडियो रिकमेंड हो उसको और वो वीडियो देख पाए। इसी तरह करके आप अपने वीडियो को सर्च करवा सकते हैं, मतलब रैंक में ला सकते हैं। और कोशिश करें कि जो मतलब जिसका क्या बोलते हैं कंपटीशन बहुत कम हो उसी टॉपिक पर वीडियो बनाए शुरू टाइम में। उसके बाद एक बार जिससे आपका ऑडियंस क्रिएट हो जाए तो आपको जो वीडियो बनाना है बनाइए, आपका सब चलेगा। उसके बाद इतना ऐड करने के बाद आप चाहते हैं कि यहाँ पे कुछ और लिखें, लेकिन अब यहाँ तो आने नहीं दे रहा, तो सिंपली आप कुछ टैग को डिलीट कर दें यहाँ से। जैसे मैं कुछ ये डिलीट कर दिया। उसके बाद सिंपली यहाँ पे आपको दबाना है रिफ्रेश, उसके बाद आपको फिर से मिल जाएगा यहाँ पे। तो जो जो मिल रहा है उसको ऐड करते जाए यहाँ से। फिर से यहाँ 2 ऐड हो गया। फिर आपको यहाँ पे जाना है और डिस्क्रिप्शन के नीचे एकदम आना है फिर से यहाँ पे। अब फिर से देखिए यहाँ से ऐड करने का ऑप्शन मिल गया। तो इस तरीके से आप टैग वगैरह लगा सकते हैं। और इसमें टैग लगाना सबसे इजी होता है vidIQ में, क्योंकि इसमें आपको लिखना नहीं पड़ता है बार बार, और इसमें आप जो लिखिएगा उसको ये खुद सर्च करके आपको दिखाता है और ऑप्शन अपने देते जाता है, तो इससे आप लगा सकते हैं। अब इसमें से कोई सिग्नेचर आपको मतलब लग रहा है कि इसमें कोई सही नहीं है तो इसको यहाँ पे हटा दीजिए उसको और वहाँ वाला ऐड कर दीजिए। और कोशिश कीजिएगा कि इसमें अपना टैग में अपना चैनल का नाम और अपना नाम कम से कम डाल दे, ताकि कोई सर्च करे तो उसको मिल जाए। अब यहाँ एक दो को मैंने हटा देता हूँ और फिर से जो नीचे वाला दिख रहा है इसको ऐड कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं नहीं हो रहा है, एक ठो और कोई हटा देते हैं, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर को हटा देते हैं और यहाँ पे ऐड कर देते हैं। और फिर से यहाँ पर रिफ्रेश कीजिएगा तो आपको फिर से नया नया ऑप्शन दिख जाएगा यहाँ पे। तो देख सकते हैं फिर से आ गया। फिर से यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में आना है और यहाँ पे आपको सिंपली ऐड करना है, फिर यहाँ पे ऐड करना है, फिर यहाँ पे ऐड करना है और कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे आपको पब्लिश कर लेना है। अभी आपका CSO score 13 दिखा रहा है, लेकिन देखिए अब CSO score बढ़िया हो गया। तो जब आपका CSO score बढ़िया रहेगा तो मे भी आपका वीडियो सर्च में आ सकता है, रैंक में आ सकता है। उसके बाद सिंपली आपको बैक हो जाना है। तो इस तरीके से आप अपने वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। उसमें टैग जो भी लगाना है सारा चीज़ मैंने स्टेप बाय स्टेप बता दिया। और थंबनेल क्रिएट करने के लिए सीखना है तो मैंने उसके लिए भी वीडियो बनाया है, तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वीडियो के लास्ट में जो एंड स्क्रीन में वीडियो चलता है वो भी मिल जाएगा और आई बटन में भी आप जाके चेक कर सकते हैं। अब अगर आपको हैशटैग वगैरह लगाना है तो हैशटैग लगाने के लिए फिर से आपको YT studio में ही लगाना है, क्योंकि YT studio में आपको सजेशन मिलता है लेकिन वहाँ पे आपको नहीं मिलता है। तो चलिए अब हम लोग हैशटैग लगा लेते हैं, अगर कुछ हैशटैग वगैरह लगाना है तो। सिंपली आपको एडिट दबाना है, फिर से आपको डिस्क्रिप्शन में आना है, फिर आपको पेज के फिर आपको यहाँ पेज का पूरा लास्ट में आ लेना है। उसके बाद जो भी हैशटैग लगाना है हैशटैग आपको यहाँ लिखना है और उसके बाद अपना चैनल का नाम लगा लें जो मैंने पहले बताया था। फिर यहाँ पे हैशटैग लिख के और यहाँ पे जो आपका वीडियो का टॉपिक है उसको लिखें, ई सिग्नेचर। हैशटैग भी बहुत बार काम कर जाते हैं हमारे वीडियो को सर्च में लाने के लिए, तो इसका भी इस्तेमाल करें। देखिए यहाँ हर चीज़ के लिए एक अलग ऐप बेस्ट रहता है, तो आप देख ले, सीख ले और उसी के अनुसार सर्च करें, क्योंकि यही चीज़ आपको वहाँ पे करने में बड़ा दिक्कत होता है, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप हैशटैग भी ऐड कर सकते हैं जैसे मैंने आपको करके दिखाया। और यहाँ पे लास्ट में आपको सेव दबाना है। तो फाइनली आपने सीख लिया कि वीडियो को कैसे एडिट करना है, सारा चीज़ मतलब कैसे अपलोड करना है। आप यूट्यूब के ऐप से कीजिएगा तो आपका ये जो ऑटोमेटिक जो आपने पहले सेट किया वो चीज़ नहीं होता, तो आप कोशिश करें क्रोम से अपलोड करना, और नहीं तो आप यूट्यूब के वीडियो से कर सकते हैं। बस आपको दूसरा वीडियो से वो डिस्क्रिप्शन कॉपी करके इसमें पेस्ट करना पड़ेगा।
आशा करता हूँ कि वीडियो देख के आप टैग, टाइटल ये सब लगाना सीख गए होंगे। और चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, हमारे चैनल के ग्रोथ में हमारा सपोर्ट करें, अपना प्यार दिखाएं। तो चलिए मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में।